Hello friends, welcome back to my channel traditional stylish Priyanka. आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज का जो वीडियो है आपको पता ही होगा, अपने टाइटल और थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज का वीडियो किस पे है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं। इस समय जो भी सिचुएशन है आपको सबको पता ही है फ्रेंड्स कि इस समय जो हम कहीं भी बाहर नहीं जा सकते हैं और हमें अपने Facial hair को रिमूव करना होता है, तो हम उसे बहुत ही आसानी से कैसे रिमूव कर सकते हैं, आज मैं इसी बारे में बात करूँगी कि आप अपने अपर लिप को साइड के हेयर या फिर फोरहेड के हेयर आप रिमूव करना चाहते हैं तो बिना किसी दर्द के बहुत ही आसान तरीके से और फटाफट से आप अपने इस हेयर को रिमूव कर सकते हैं। बात सिर्फ इसी टाइम की नहीं है, अगर मान लीजिए सिचुएशन सारी सामान्य हो जाती है उसके बाद भी अगर आप चाहते हैं, अगर जल्दीबाजी में हमें पता नहीं होता है कि हमें आज कहीं बाहर जाना है या फिर हमें कहीं पार्टी में जाना है या फिर हमें कहीं बाहर घूमने जाना है और हमारे Facial hair बहुत ज़्यादा हो गए हैं और हमारे पास टाइम नहीं कि हम पार्लर जा सकें, तो आप घर पर ही मिनटों में ही सिर्फ आप अपने Facial hair को रिमूव कर सकते हैं। और ये बहुत ही आसान सा तरीका है, एकदम पेनलेस है, बिल्कुल भी आपको दर्द नहीं होगा और 100% आपको इसका रिजल्ट मिलेगा कि आपके पूरे Facial hair आप आसानी से इसे रिमूव कर सकते हैं। मैंने इसे खुद यूज़ किया, मैं आपको अब इसका डेमो दिखाऊंगी कि आपको इसे कैसे यूज़ करना है। बिना किसी दर्द के आप बहुत ही आसानी से मिनटों में आप अपने Facial hair को रिमूव कर सकते हैं। यहाँ के, यहाँ के या फिर फोरहेड के आप रिमूव करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से आप इसे रिमूव कर सकते हैं और बिल्कुल फटाफट आपको फर्स्ट टाइम आप जब इसे ट्राई करेंगे तो आपको हो सकता है सिर्फ फाइव मिनट्स लगें और जब आप एकदम हैबिट हो जाएगी आपके तो सिर्फ आप मिनटों में सिर्फ एक से दो मिनट में या उससे भी कम टाइम में अपने Facial hair को आप रिमूव कर सकते हैं। आज मैं बात करने वाली हूँ, मैंने एक छोटी सी ट्रिमर और मैंने मंगाई हुई है। मैं, जब मैं इसे मंगाने वाली थी मेरे दिमाग में भी बहुत सारे सवाल चल रहे थे, क्या मैं इसे बाई करूँ या ना बाई करूँ, पता नहीं ये अच्छा रिजल्ट देगा कि नहीं देगा, क्योंकि जो रिव्यू दिए हुए थे प्रोडक्ट के नीचे कुछ अच्छे रिव्यू थे, कुछ बहुत ही ख़राब रिव्यू भी दिए हुए थे कि आप इसे प्लीज़ बाई ना करें। कुछ लोगों ने कहा था कि बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, मस्त बाई प्रोडक्ट है और मेरी तरफ से भी ये मस्त बाई प्रोडक्ट है, सभी के पास होना ही चाहिए। किसी भी सिचुएशन में अगर आप हैं बहुत ही हैंडी से आप अपने पर्स में आसानी से कैरी कर सकते हैं और फटाफट से आप अपने Facial hair को रिमूव कर सकते हैं। आइए, मैंने बहुत सारी बातें कर ली, आइए देख लेते हैं वो प्रोडक्ट क्या है। फ्रेंड्स, जिस ट्रिमर की मैं बात कर रही थी ये, ये है वो ट्रिमर जिसे मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया। इसके लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और इस Lockdown में भी ये इसेंशियल प्रोडक्ट्स में आते हैं तो ये आपको घर पे डिलीवर हो जाएगा। मैंने इसे इसी टाइम ऑर्डर किया था, इसी Lockdown में ही ऑर्डर किया था और ये मुझे आज से तीन से चार दिन पहले डिलीवर हो गया था। तो इस समय आप बस सावधानी ये रखें, जब भी आपको कोई भी कुरियर रिसीव होता है तो आप उसे अपने घर के बाहर ही या फिर गेट के पास, या अगर आपके पास कोई बालकनी है जहाँ पे भी आपको लगता है कि आप बाहर इसे रख सकते हैं, वहीं पे इस प्रोडक्ट को रहने दें। दो दिन तक कम से कम twenty four to forty eight hour तक आप इसे बाहर रहने दें, ताकि मतलब ये जो मन में संशय है कि बाहर से कोई प्रोडक्ट आता है तो हो सकता है किसी ने किसने किसने इसे टच किया हो हमें नहीं पता है। और कोरोना आप जानते ही हैं कैसे फैलता है, टच ही सबसे मेन फैक्टर है कि इस सामान से इस सामान को टच किया और स्प्रेड होता है कोरोना। और तब इसे आप बाहर रखिए दो दिनों के लिए और उसके बाद आप इसे अपने घर में लाने से पहले भी एक बार एक और प्रिकॉशन लेते हुए आप या फिर डिटॉल को कपड़े में डिप कर लीजिए और उससे उस प्रोडक्ट को पूरा अच्छे तरह से डिसइनफेक्ट कर दीजिए और फिर उसके बाद आप इसे ओपन करिए और फिर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। कम से कम आप इसे, मैं यही सजेस्ट करूँगी कि कम से कम आप इसे दो दिन तक बाहर ऐसे ही रहने दीजिए, उसके बाद ही आप इस प्रोडक्ट को यूज़ करिए। आप कोई भी प्रोडक्ट अगर कोरियर से मंगाते हैं तो आप इसे दो दिन तक बाहर ज़रूर रखिए। इसी ब्रांड के बहुत सारे सेलर हैं जो इस प्रोडक्ट को प्रोवाइड करते हैं। आपको बहुत सारे इसी तरह के ट्रिमर, इसी शेप के ट्रिमर्स मिल जाएंगे। लेकिन मुझे भी बहुत सारा संशय था इसे मंगाने से, बहुत सारे डाउट थे मुझे इसे मंगाने से पहले, लेकिन मैंने इसको ऑर्डर किया और इसका रिज़ल्ट मुझे बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा है। आंख बंद करके आप इस पर यकीन कर सकते हैं क्योंकि मैंने इसे यूज़ किया हुआ है और ये कोई प्रमोशन नहीं है और मैंने खुद के लिए अपने पर्सनली यूज़ के लिए इसे ऑर्डर किया था और इसे यूज़ किया है। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। आइए देख लेते हैं प्रोडक्ट कैसा है और इसे हमें यूज़ कैसे करना है। प्रोडक्ट जो है बहुत ही हैंडी सा है, आप देख सकते हैं बिल्कुल आपकी एक लिपस्टिक की शेप में है और उसी तरह से बिल्कुल इन्होंने इसे डिज़ाइन किया हुआ। काफ़ी हैंडी सा है, आप कहीं भी इसे आसानी से कैरी कर सकते हैं और इस तरह से ये ओपन होता है और यहाँ पे आपको एक बटन मिल जाएगा जिससे आप अगर ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो ये जो ऊपर जो ट्रिमर है ये राउंड होने लगेगा। आई थिंक आपको इसकी आवाज़ आ रही होगी। और प्रोडक्ट के साथ आपको इस तरह का एक ब्रश भी मिलता है। ब्रश इन्होंने इसलिए प्रोवाइड किया है जो इसमें अगर आपके कोई हेयर फंस जाते हैं तो आप उन्हें इसे साफ़ कर सकते हैं और ये ऊपर का ये जो पोर्शन है इसे आप ओपन कर सकते हैं और सेल इसमें लगा हुआ नहीं आता, आपको इसमें अपनी बैटरी लगानी पड़ती है। मैं इसे खोल के दिखाती हूँ। मैंने इसमें ड्यूरासेल की बैटरी लगाई हुई है और आप इस तरह से इसे क्लोज कर दीजिए बस और आपका ट्रिमर रेडी है यूज़ करने के लिए। और वाई साफ़ करने के लिए आप इस तरह से इसे ओपन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं क्लियरली। अगर कोई भी हेयर इसमें फंसे हुए हैं तो आप इसे साफ़ कर सकते हैं। मैंने इसे यूज़ कर लिया है तो मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें बहुत सारे हेयर अभी भी फंसे हुए हैं। आई थिंक कैमरे में कैच हो पा रहा होगा। ब्रश इन्होंने इसीलिए प्रोवाइड किया कि आप इसे बहुत ही अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। जब मैंने इसे पहली बार मैंने जब इसमें सेल लगाया था और मैंने इसे स्टार्ट किया तो ये चला नहीं, मुझे लगा कि चाइनीज़ प्रोडक्ट है ऐसा ही होगा। लेकिन फिर जब मैंने इसे इस इस पोर्शन को ओपन किया और फिर से जब मैंने इसे बंद किया तो ये चालू हो गया था। मुझे लगता है कुछ इसमें हिल गया था या जो भी हो प्रोडक्ट अपनी इधर से उधर हो गए होंगे, इसलिए वो नहीं काम कर रहा था। लेकिन फिर उसके बाद ये बहुत ही प्रॉपरली काम कर रहा है, बहुत देर तक काम कर रहा है, ऐसा नहीं है। दोस्तों एक बात मैं और मेंशन करना चाहती हूँ कि ऐसा नहीं है कि ये प्रोडक्ट पे इसने मेंशन किया मेड इन चाइना तो ये डायरेक्ट चाइना से आया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये प्रोडक्ट बहुत ही पहले जो है, क्योंकि इंडिया में आप सभी को मालूम है एक्सपोर्ट इंपोर्ट सभी कुछ बंद है और ये प्रोडक्ट जो है बहुत ही पहले जो है इंडिया में आ चुका रहा होगा और जिस भी सेलर से मैंने मंगाया उसके पास था, तो फिर अब वो आपके घर पे डिलीवर करते हैं। और सबसे पहले मैंने इसे डायरेक्ट अपने फेस पे यूज़ नहीं किया था। सबसे पहले मैंने इसे अपने आर्म्स के जो हेयर हैं पहले मैंने वहाँ इसे यूज़ कर लिया था। आप भी हमेशा कोई भी प्रोडक्ट को डायरेक्ट फेस पे ना यूज़ करें, उसे ज़रूर एक बार टेस्ट कर लें कि उसका रिज़ल्ट कैसा आ रहा है। मुझे लगा कहीं ऐसा तो नहीं है हेयर्स बहुत ज़्यादा खींच रहे हैं तो बिल्कुल मेरे चेहरे पे दाने ना आ जाएँ, इसलिए मैंने पहले अपने हैंड पे इसे टेस्ट कर लिया था और बहुत ही आसानी से सारे हेयर रिमूव हो रहे थे बिना पेन के, बिना किसी दर्द के। तब फिर मैंने इसे अपने फेस पे अप्लाई किया था। इस प्रोडक्ट को मैंने 295 में ऑर्डर किया था। इसके साथ आपको डिलीवरी चार्ज लगती है, डिलीवरी चार्ज मिला के मुझे 295 में ये प्रोडक्ट पड़ा था। वर्थ बाइंग है, मस्ट बाई प्रोडक्ट है और बहुत ही आसानी से जो है आपके जहाँ पे भी आपको facial hair आपको रिमूव करने हैं, यहाँ के, यहाँ के या फिर फोरहेड के, बस आपको सर्कुलर मोशन में ऐसे ऐसे राउंड राउंड घुमाते जाना है और बहुत ही आसानी से आपके सारे facial hair remove हो सकते हैं। मैं देख लेते हैं अपने facial hair को कैसे मैंने रिमूव किया है। इस प्रोडक्ट का पूरा डेमो हम देख लेते हैं। दोस्तों, मैं आपसे अपनी बिफोर पिक्चर शेयर कर रही हूँ। ट्रिमर करने से पहले आप देख सकते हैं क्लियरली कि मेरे अपर लिप पे हेयर ग्रोथ कैसी है। काफ़ी अच्छी हेयर ग्रोथ हो गई है मेरे अपर लिप्स पे। इसे मैं इस ट्रिमर की हेल्प से यूज़ करके रिमूव करूँगी। आइए देखते हैं क्या ये ट्रिमर पूरी तरह से इस हेयर्स को रिमूव कर पाता है या नहीं। सबसे पहले कोई भी पाउडर आपको ले लेना है, आप कोई भी पाउडर ले सकते हैं और उस पाउडर को अपने अपर लिप पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। पाउडर लगाने का पर्पज़ सिर्फ इतना ही है कि हमारी स्किन अगर ऑयली है या फिर हमने कोई क्रीम लगाई हुई है तो उसे पूरी तरह से स्किन को ड्राई आउट कर दे और अच्छे से हमारे हेयर रिमूव हो सके। अब इस ट्रिमर की हेल्प से बस हमें हल्के हाथों से राउंड राउंड मूव करते जाना है और जहाँ जहाँ पे भी हेयर ग्रोथ आपको दिख रही है उसे आप राउंड राउंड करके ही आसानी से ये सारे हेयर्स को रिमूव करता है। आप देख सकते हैं क्लियरली वीडियो में मैं राउंड राउंड मूव करते हुए अपने हेयर्स को रिमूव कर रही हूँ। दोस्तों, आप वीडियो में क्लियरली देख सकते हैं कि इसे यूज करना कितना आसान है। बस सिंपली आपको राउंड राउंड सर्कल मोशन में इसे मूव करना है और आसानी से आप अपने facial hair को रिमूव कर सकते हैं। मैंने यह वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया, नहीं तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाती। दोस्तों, मैंने वन साइड के अपने facial hair को रिमूव कर लिया है अपर लिप के। आप क्लियरली देख सकते हैं दोनों साइड में कितना डिफरेंस आपको दिख रहा होगा। आई होप कैमरे में अच्छे से कैच हो पा रहा हो। इस साइड बिल्कुल ही एकदम क्लियर हो गए हैं, कोई भी ही छोटे-छोटे हेयर्स बिल्कुल भी नहीं दिख रहे हैं और इस साइड आपको क्लियरली विजिबल हैं कि हेयर्स अभी भी हैं। इस साइड को मैं भी फटाफट से रिमूव कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इसको पूरा रिजल्ट आपको दिखाती हूँ। और मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है ताकि फटाफट से मैं अपने facial hair को रिमूव कर लूँ और आपको दिखा सकूँ।
और दोस्तों, फटाफट से मैंने अपने पूरे अपर लिप के facial hair को रिमूव कर लिया है। आप क्लियरली देख सकते हैं, कोई भी हेयर्स आपको नहीं नज़र आ रहे होंगे। आप मिनटों में इस छोटे से टूल की हेल्प से अपर लिप के या facial hair आप जहाँ जहाँ रिमूव करना चाहते हैं, फोरहेड पे, चिक के साइड में आप आसानी से इसे रिमूव कर सकते हैं बिना पेन के। कोई भी दर्द नहीं होता है इसे facial hair को रिमूव करने में। बहुत ही आसानी से आप इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं मैंने अपने अपर लिप के सारे facial hair को अच्छे से रिमूव कर लिया है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो अपने फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। इसको बाय करने के बाद बिल्कुल भी आपको रिग्रेट नहीं होगा कि आपके पैसे वेस्ट हो गए हैं। मुझे ये प्रोडक्ट काफ़ी पसंद आया है। आई होप दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है, थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए करिए फ्रेंड्स। आप वीडियो को लाइक बिल्कुल भी नहीं करते। वीडियो को लाइक करने से हमें कुछ भी बेनिफिट्स नहीं होता है, लेकिन हमें अप्रिसिएशन बहुत ही ज़्यादा मिलता है कि हाँ, हमारा वर्क, हमारा काम आपको पसंद आया और आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है। बस इसी के लिए मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए। और अगर आपको मेरी वीडियोज़ पसंद आती है, अगर आप मेरे सब्सक्राइबर नहीं हैं तो प्लीज़ मेक श्योर कि मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिएगा। आने वाली नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि आप अपनी थ्रेडिंग घर बैठे ही कैसे बनाएं। आई होप आपको भी वो वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय बाय, टेक केयर।